दोस्तों, इस वीडियो में कवर करने जा रहा हूँ कैसे Made in India labelled वाले Chinese mobile brands Indian market को अपनी मुट्ठी में करके खूब पैसा बना रही है और क्यों भारत सरकार चाइनीज़ हार्डवेयर जैसे मोबाइल फ़ोन्स, कंप्यूटर्स को बैन नहीं करती। वीडियो पूरा देखना ताकि आप यह जान सको कि चाइनीज़ सब ब्रांड स्ट्रेटजी के मदद से कैसे मार्केट लीड कर रही है। भारत और चाइना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के हिस्सा है और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के रूल के हिसाब से कोई भी देश दूसरे देश के सामान को बहिष्कार यानी बैन नहीं कर सकता। तो इस लिहाज से भारत में चाइना से आने वाली सभी हार्डवेयर जैसे मोबाइल फ़ोन्स को खुलकर बहिष्कार नहीं कर सकती, लेकिन यह काम आप कर सकते हो। अगर हम भारत के नागरिक चाइनीज़ प्रोडक्ट को ख़रीदना बंद कर दे तब सरकार को एक वजह मिल जाएगी और सरकार उस चाइनीज़ प्रोडक्ट पर रोक लगा देगी। तो जो करना है हमें ही करना है। काउंटर पॉइंट के अनुसार दो हज़ार उन्नीस के आखिरी महीनों में Xiaomi सत्ताईस परसेंट के साथ मार्केट में पकड़ बनाई हुई है। इंडियन मार्केट में वीवो के इक्कीस परसेंट, ओप्पो के बारह परसेंट और रियलमी के आठ परसेंट शेयर्स है। इन सब चाइनीज़ ब्रांड्स को मिला दिया जाए तो भारत के पूरे मोबाइल इंडस्ट्री में सेवेंटी परसेंट के साथ मार्केट को कब्जा करके रखे हैं इन चाइनीज़ मोबाइल्स कंपनीज ने। और इनके टक्कर में बस एक ही मोबाइल्स ब्रांड है इंडिया में जो नाइनटीन परसेंट शेयर्स के साथ मार्केट में बनी हुई है, वो है samsung. चाइना इंडियन मार्केट में और भी पकड़ मजबूत बनाने के लिए वे अपने पेरेंट्स कंपनी से अलग हटकर सब ब्रांड स्ट्रेटजी मार्केट में लाने लगा। लोगों के अलग अलग पसंद के अनुसार, अलग अलग बजट के अनुसार अलग अलग ब्रांड लॉन्च करने लगा, जैसे Oppo, Vivo, OnePlus, Realme जैसे चाइनीज़ ब्रांड्स चाइना के एक ही कंपनी बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स के अंडर आता है। और तो और इन्होंने अलग अलग सर्विस सेंटर, सी ई ओ और ब्रांड एम्बेसडर रखे हैं ताकि लोगों को डाउट ना हो। अब जान लेते हैं भारत में बिक रहे चाइनीज़ मोबाइल ब्रांड्स के बारे में। Xiaomi के Redmi, M आई, Poco और ब्लैक शार्क है। बीबी के इलेक्ट्रॉनिक्स के Oppo, Vivo, OnePlus, Realme, Huawei के सब ब्रांड्स ऑनर, लेनोवो के सब ब्रांड्स मोटोरोला है। और इसके अलावा Coolpad, Gionee, Haier, T C C mobile, ten point O R जो पूरी तरह से चाइनीज़ मोबाइल ब्रांड है। अब आते हैं भारत के लोगों के कन्फ्यूजन्स में। चाइनीज़ मोबाइल्स में Made in India labelled वाले टैग देखते ही लोग सोचने लगते हैं कि ये भारत से है। तो मैं आपको बता दूं कि ये मोबाइल्स पूरी तरह चाइनीज़ है। चाइना पूरी तरह असेंबल्ड फ़ोन के बजाय उनके पार्ट्स को इंपोर्ट करवाती है, जिससे उनको कम इंपोर्ट ड्यूटीज़ देना पड़ता है। हाँ, रोज़गार तो बढ़े हैं, लेकिन ज़्यादा पैसा चाइना को ही जा रहा है। लगभग आठ करोड़ से भी ज़्यादा मोबाइल चाइना से भारत लाया जाता है। अब समय आ गया है कि हम देश हित के बारे में सोचें। एक तरफ चाइना इंडिया पे दबाव बना रहा है और दूसरी तरफ हम उनके पॉकेट भरने के काम आ रहे हैं। चलो अब हम सब मिलकर वादा करते हैं कि आगे से कोई भी चाइनीज़ प्रोडक्ट नहीं लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे सरकार और भारतीय निर्माताओं को सोचने का समय मिलेगा और जल्द ही हम स्वदेशी बेहतरीन मोबाइल फ़ोन्स देख सकेंगे। हाँ, थोड़ा महंगा हो सकता है, लेकिन इतना तो हम कर ही सकते हैं, क्योंकि देश है तभी हम हैं। जय हिंद। अगर वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट छूट गया हो या अपनी राय बतानी हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना और वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। Thank you. जय हिंद।